जय हिंद दोस्तों, welcome back और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक्स के साथ। मैं हूं राजेश और दोस्तों आज का जो वीडियो है जिसका टाइटल है पाकिस्तान के वजह से भारत दुनिया में आइसोलेट है, पाक मीडिया का बड़ा दावा। चलिए, पाकिस्तान सच बोल रहा है या झूठ, यदि बोल रहा है तो ये सच हो सकता है, लेकिन सच बोल रहे हो तो सपोर्ट भी कीजिए। कश्मीर का थोड़ा बहुत सच बोल दीजिए, झूठ जो आप फैला रहे हैं उसके बारे में। पहले दोस्तों इस वीडियो को हम पूरा देखते हैं, उसके बाद हम आपके साथ जरूर से बात करेंगे। लेकिन वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा, भूलना मत। और चैनल पे पहली बार और अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
इंडिया का जो ख्वाब है सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर बनने का, वो पाकिस्तान ने रोका हुआ है।
अच्छा,
हमारी वजह से रुका हुआ है।
कद्दू साले तुम्हारे।
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
नाज़रीन, भारत का पाकिस्तान पर बड़ा आबी हमला, दरियाए सतलुज बिफर गया, तबाही मच गई।
बस हवा निकल गई।
टॉप एजेंसी वो कहते हैं 7 मुल्क रह गए हैं जिस पे currency crisis within 12 months आएगा और उन 7 में हमारा नाम भी है।
बिल्कुल।
तो इसके माने कि
खत्म, bye bye, tata, good bye.
Kashmir और ये इंडिया को जो काबू करना, ये हमने किया हुआ है और बड़े जोर से किया हुआ है।
अरे चचा ऐसे कैसे, इस उम्र में इतना जोर लगाओगे कहीं पीछे से कुछ निकल गया तो फिर गड़बड़ हो जाएगा ना, वो अच्छा थोड़ी नहीं लगेगा इस उम्र में। तो इंडिया को काबू करने के लिए ज़्यादा जोर मत लगाइए, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाएगा। हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं 9 इंडिया। दोस्तों इन लोगों का वीडियो देख के और सुन के तो आपको मज़ा आ ही रहा होगा और मुझे भी मज़ा आ रहा है, और ऐसे ही आप लोग थोड़ा प्यार देते रहिए तो और भी वीडियो ऐसे ही मिलते रहेगा आपको। तो चलिए देर ना करते हुए पहले वीडियो को एंजॉय करते हैं, फिर मिलेंगे वीडियो के लास्ट में।
ये गोल्ड और फाइनेंस छोड़े, ये तो वीट और ग्राम और राइस और हर चीज की कमी आ रही है। बीबी एक चीज बड़ा इंटरेस्टिंग स्टेटिस्टिक्स है, आज मैं पढ़ रहा था कि 1961 में पर पर्सन पाकिस्तान 0.66 हेक्टेयर्स थे जिस तरह आप अपना खाना उगा सकते थे।
जी अच्छा।
0.66 पर person. Famine is on its way. पानी की शॉर्टेज 2025 से वाटर शॉर्टेज आ जाएगा।
बिल्कुल।
और हमने कुछ नहीं किया है।
इंडिया को आप कहाँ देखते हैं? आपने बताया कि जैसे चाइना तो राइज पर है और अमेरिका डिक्लाइन पर है। इंडिया को अगर आप देखें तो इंडिया भी ऐसा लगता है कि जैसे राइज पे है, उसकी इकोनॉमी देखें। अभी रिसेंटली चंद्रयान उन्होंने मिशन खला में भेजा, मतलब चांद तक वो जा रहा है। तो सर आपको लगता है कि 2050 तक इंडिया भी कहीं P5 में से किसी एक सीट पे बैठा होगा वीटो के राइट के साथ, वीटो के पावर के साथ।
पहले तो मैं ये बात बता दूं कि हमारे लोग अक्सर नहीं जानते कि इंडिया का जो ख्वाब है सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर बनने का, वो पाकिस्तान ने रोका हुआ है।
अच्छा,
हमारी वजह से रुका हुआ है। हमने बाकायदा, यानी आपको हैरानी होगी कि हमने एक ऐसा ग्रुप वहाँ बनाया था जिसमें चाइना भी शामिल है, उसमें कोरिया भी शामिल है, स्पेन भी शामिल है, इटली भी शामिल है, अर्जेंटीना भी शामिल है, मैक्सिको भी, बड़े बड़े मुल्क हैं। और सिवाय चार मुल्कों के जो P4, 5, 4 मुल्क जो हैं ना सिवाय चाइना के, वो अमेरिका इंडिया को सपोर्ट करते हैं।
जी,
लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान, शुरू में हम इसको कॉफ़ी ग्रुप कहा करते थे।
अच्छा,
कॉफ़ी क्लब बनाई थी हमने वहाँ न्यूयॉर्क में। और मतलब हर एम्बेसडर जो होता है वो हमारा जो वो यही रोल करता है ना, कश्मीर और ये इंडिया को जो काबू करना, ये हमने किया हुआ है और बड़े ज़ोर से किया हुआ है।
जी,
खाने को चने नहीं, पिछवाड़ा मांगे जायफल, तनख्वाह 550, कंधे पे टांगे राइफल।
कि ना हमने कश्मीर, इंडिया की कोशिश रही है कि कश्मीर को यूएन के एजेंडे से निकाला जाए, पाकिस्तान ने बिल्कुल नहीं उसको कामयाबी दी। और दूसरा उसकी सलामती कौंसिल वो नहीं बनने दिया। तो वो तो कोशिश तो है, और कोशिश तुक्के लगा लिए उन्होंने सारे चार कैंडिडेट्स बना के, जर्मनी, इंडिया, ब्राज़ील और एक और मुझे नहीं अब याद रहा, पर चार मेंबर उन्होंने, हाँ जापान, <laughs> ये चार, ये वेस्टर्न पावर्स ने, हमने कहा है कि हम परमानेंट मेंबर्स में इंक्रीज नहीं होने देंगे, आप नॉन परमानेंट में करें, और होगा तो हर मेंबर को रोटेशन हो, ऐसी इस तरीके से हमने फार्मूलाज दिए हुए हैं।
जापान, जी
तो ये तो एक चीज़ इंडिया के हवाले से होगी। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि इंडिया ज्योग्राफिकली कभी हमारे लोगों ने इस बात का यानी ये रियलाइज़ नहीं किया कि India was the most isolated country in this region, क्योंकि जो इंडिया की बाहर जाने की वो थी वो सिर्फ समुंदर था।
जी
एक तरफ हिमालय है, एक तरफ चाइना है, एक तरफ पाकिस्तान है, तो और तो रास्ता कोई नहीं है। बांग्लादेश के बाद वो उधर बर्मा शर्मा छोटे मुल्कों के ज़रिए, यानी कोई एक्सेस नहीं थी दुनिया में। पाकिस्तान उसके बरक्स छोटा मुल्क था, लेकिन अगरचे इंडिया ने हमारे साथ बहुत जुल्म किया था जब हमारे बॉर्डर्स को चेंज करवाया, ट्रंकेट किया और टेम्परिंग की, पार्टीशन की, तो उसके बावजूद पाकिस्तान आज दुनिया के हर ख़ित्ते के साथ मुंसलिक है।
जी।
आप लोगों की टोटल जो फिलोसफी होती है वो स्टूपिड बातों के ऊपर बेस्ड होती है। आप लोग हर वक्त खाली जेब के ऊपर ड्रामे करते रहते हैं।
आप देख लीजिए, पाकिस्तान एक ब्रिज है इस खित्ते में यूरोप के साथ, मिडल ईस्ट के साथ, वेस्ट एशिया के साथ, ईस्ट एशिया के साथ, किस तरफ आप देख लें, चाइना के साथ, यानी कोई डायरेक्शन देख लें, समुंदर के साथ, यानी कोई ऐसी डायरेक्शन नहीं जो पाकिस्तान से ब्रांच ना जाती हो। इंडिया की सड़क सिवाय पाकिस्तान के कहीं नहीं जा सकती। उसने अगर ईरान भी जाना है तो हमारे ज़रिए, अफगानिस्तान जाना है तो हमारे ज़रिए, तो किधर जाए, जाए तो जाए कहाँ जाए।
सारे नालायक, चीटर, फराडिया, ठरकी सब मैं देख रहा हूं कामयाब जा रहे हैं। कोई आला ओहदों पे बैठा हुआ है तो कोई फैक्ट्रियों का मालिक है तो कुछ। तुम्हारा मुल्क खाक तरक्की करेगा जहां टैलेंट की कोई कदर ना हो। कि आप लोगों का जहन बन चुका है फुल कद्दू, और आप बोल रहे हैं अली नासिर जज्बाती क्यों हो रहा है? क्योंकि तुम्हारा बच्चा भूखा सोएगा। अली नासिर जज्बाती क्यों हो रहा है? तुम्हारा बच्चा भूखा सोएगा। आज दूसरों पर हंसने वाले लोग बिजली का बिल अदा नहीं कर पा रहे।
छोटा सा बच्चा था जब मैं इंडिया से हम अपनी फैमिली के साथ माइग्रेट करके आए थे, तो हम तो पाकिस्तान आए थे क़ायद आज़म के, और मैं आज तक मुझे पाकिस्तान नज़र नहीं आया, क्योंकि सवाए एथनिक और लिंग्विस्टिक आइडेंटिटीज़ के, राजधानियों के, मुझे और कुछ नहीं नज़र आ रहा। और इसमें सच्ची बात पूछिए कि फ़ौज का किरदार काफ़ी रहा है कि पहले याहिया ने आधा पाकिस्तान तोड़ाया, उसके बाद बड़े ज़ियाउल हक ने बड़ा अच्छा काम किया, उसने सोवियत ऑक्यूपेशन से बचवाया। उसके बाद मुशर्रफ ने, अगरचे मुशर्रफ की बहुत पॉलिसियां गलत थी, वो जो अफगानिस्तान की जंग खींच कर पाकिस्तान में लाया था सिर्फ अपनी लेजिटिमेसी लेने के लिए, तो वो गलत थी, लेकिन कम से कम उसने इंटरनली मुल्क में कुछ स्टेबिलिटी लाने की कोशिश की थी जो और ये सिविल हुक्मरान नहीं कर सके। तो जब से ये सिविलियन आए हैं इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ है। तो अब इंडिया के साथ हम बराबर नहीं हैं, हम बहुत नीचे हैं। इस वक्त इंडिया हर सिचुएशन जो है वो ऊपर जा रहा है। आपने जो नाम लिया, स्पेस में पहुंच गया, और अमन है उनके यहाँ, इकोनॉमिक प्रोसेस चल रहा है, आज़ादी है, अमेरिका की रूस के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं, चीन के साथ अच्छे हैं, तजारत सबके साथ हो रही है। हमारे पास तो यानी हमारा तो इंडस्ट्रियल व्हील नहीं काम करता। इंडस्ट्री अब ये फौज के ज़िम्मे डाला है कि ये एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, यानी खाने को अनाज नहीं है आपके पास, हर चीज़ मंगवाई जा रही है, भिखारी बना दिया है ये जब से आए हैं, वरना मुशर्रफ के वक्त तक तो हम सेल्फ रिलायंट थे हर चीज़, बल्कि ये तो अभी 3-4 साल पहले भी बड़ी अच्छे कभी ये थी, अब तो राशन कार्ड, राशन ये चीज़ें हो गई हैं।
जी बिल्कुल, हम ठीक थे।
ये मौजूदा हुकूमत की वजह से तो मुल्क जो है ये कहीं का नहीं रहा।
तो सर।
पाकिस्तान खत्म होने के कगार पे है, खाने को कुछ है।
सो thank you दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। और बता दूं आपको, मोदी जी ने लाल किले से बोला था कि मैं ऐसा करूंगा ना कि आपको भीख का कटोरा लेके जाऊंगा, भीख भी नहीं मिलेगी। तो ये हालत अभी आपके है और आप बोल रहे हो कि भाई G20 मतलब जो मतलब यूनियन सिक्योरिटी काउंसिल में आप परमानेंट मेंबर आप नहीं बनने देंगे और आपकी वजह से इंडिया नहीं बन पा रहा है।
तो भाई पाकिस्तान ने क्या उखाड़ लिया? और पाकिस्तान की वजह से नहीं बन पाया, मतलब झूठ क्यों बोल रहे हो यार? इतने आप पढ़े लिखे इंसान मेरे को लग रहे हो और बुजुर्ग है, बड़ी उम्र के हैं, और आप भी झूठ बोल रहे हो यार। हद है यार तुम लोगों की, हर एक बात में झूठ। फिर झूठ उसका बाहर ना आए इसलिए फिर अब ये पाकिस्तान के ऊपर आगे कि मुशर्रफ के समय हमारा ऐसा कंट्री था, अब हमारे यहाँ पे खाने के लाले है, ये है वो है। तो मतलब यही तो पाकिस्तान है यार, झूठ बोलने में माहिर। और देखो पाकिस्तान अभी तो भाई मोदी जी है, और मोदी जी ने जो बोला था वो करके दिखाएंगे आपको, आपको कहीं का नहीं रहने देंगे। ये उसका पक्का निर्णय है और वो करके रहेंगे। और आप यदि जिंदा रहे तब तक तो आप भी देख के जाएगा ऊपर जहां पे आप बोल रहे हो ना जहन्नुम, और वहां पे 72 हूरें रहती है, वहां पे जब आप जाओगे तब आप देख के जाना कि पाकिस्तान कहीं एग्जिट ही नहीं कर रहा होगा, कहीं पे भी नहीं। कि ऑलमोस्ट कंट्री ने गेट आउट पाकिस्तान स्टार्ट कर चुके हैं। जैसे कि अभी आपके जो कुछ नाम तो मैं नहीं जानता कि बहुत सारे लोग थे जो इनलीगली ग्रीस में गए थे और वहां के जंगल में आग लगा के आए हैं। एक आपका डॉक्टर अमेरिका में 9/11 वाले हमले की फिरत में था, उसको गिरफ्तार कर लिया। मतलब आप हर डेली कुछ ना कुछ पाकिस्तान का जो न्यूज आता है वो बहुत ही बढ़िया आता है, कांड वाला न्यूज। कुछ अच्छे कामों का न्यूज हमने कहीं सुना ही नहीं है। आपके पास कुछ हो अच्छे कामों आपने कहीं किए हो तो प्लीज आप इंटरनेट पे शेयर करिएगा। और ये हमारा यूट्यूब चैनल है, पाकिस्तान से वीडियो देख रहे हो तो comment में हमारे साथ कोई लिंक हो वेबसाइट की तो जरूर से शेयर कीजिएगा। हम पढ़ना चाहेंगे कि पाकिस्तान ने या तो पाकिस्तानी आवाम ने यहाँ जाके इतने अच्छे झंडे गा रहे हैं, अच्छे काम के बोल रहा हूँ, ना कि फालतू के काम के और ना कि कांड वाले काम के, ठीक है। और ये जो आप बातें कर रहे हो ना मीडिया में आके यार, बहुत ही बकवास लग रहे हो मेरी नजरों में। क्योंकि जब आप आपके देश का भला नहीं कर सकते तो आप किसी का नहीं कर सकते। आप आपके देश के नहीं हो तो किसी के कहाँ से हो सकते हो। और बोल रहे हो कि इंडिया मतलब सभी जगह से घिरा हुआ है, मतलब आइसोलेट है, पाकिस्तान उसके एक साइड है तो वहां से उसको जाने का रास्ता नहीं है। तो आप सर्जिकल स्ट्राइक भूल गए, ठीक है, आप सब कुछ भूल गए, ऊपर से आए थे हम, ठीक है। तो हमारे पास सारे रास्ते खुले, आप चिंता मत करो इंडिया को कहाँ से कैसे जाना है, वो मोदी जी है, वो हमारे लिए रास्ता निकाल कर रहेंगे, ठीक है। और रास्ता है, लेकिन आपको नहीं दिख रहा है, आपको दिख रहा है चाइना, जो आपको ऑलरेडी आपका बेड़ा गर्क कर चुका है, तो उसके साथ भी अब रिलेशन अच्छे बने। G20 के लिए चाइना के श्री जिनपिंग जी इंडिया पधार रहे हैं, जिसका होटल में कमरा बुक हो चुका है, वो भी ताज होटल में। और वहाँ पे बहुत सारे कंट्री के जो पीएम होंगे वो आएंगे, ठीक है। और आपके कंट्री के कोई आमंत्रित नहीं कर रहा है।
G20 में भी। बट जिस देश की कौन पीएम है वो किसी को पता नहीं, उसको आमंत्रित करके करे क्या? जिसको हर जगह पे जाके भीख मांगना है उसको आमंत्रित करके करे क्या? तो दोस्तों इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है comment में लिखकर जरूर बताएगा। मिलते हैं और एक नए वीडियो में। टिल then, जय हिंद, जय भारत।